जय हिंद दोस्तों and welcome to NDA Smile. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mht cet 2023 के एग्ज़ाम के थ्रू आपकी जो इंजीनियरिंग की एडमिशन प्रोसेस है इसके बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको कल एक वीडियो अपलोड किया था, उस वीडियो में कुछ एक अम, बात बताई थी, उसके बारे में भी आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है, आपका जो एडमिशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है, मतलब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। साथ ही साथ जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो जैसे कि आप सभी को मैं बता दूँ, जो आपकी रजिस्ट्रेशन डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है ट्वेंटी फोर जुलाई, ट्वेंटी फोर जून 2023 से लेकर 3 जुलाई 2023 तक है। उसके बाद दोस्तों जो आपका वेरिफिकेशन है वो आपका सेम उसी टाइम में है। जैसे आपको मैं बता दूं, अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया तो उसके विदिन 3 डेज़ में आपको वेरीफाई करना पड़ता है। बट दोस्तों अब इस साल से एक्चुअली एक नई पॉलिसी स्टार्ट हो चुकी है। मतलब दोस्तों आप ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरीके से आपका जो डॉक्यूमेंट है वो वेरीफाई कर सकते हो। बट दोस्तों अभी यहाँ पे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जिनका क्वेश्चन आ रहा है कि हम आप, हमारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो ऑनलाइन वेरीफाई करें या ऑफलाइन वेरीफाई करें। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं, अगर आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स क्लियर है, मतलब आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स ऑल डिटेल्स मतलब रेडी है, तो आप डेफिनेटली ऑनलाइन ही आपका जो वेरीफाई है वो कर सकते हो। बट अगर आपके कोई डॉक्यूमेंट में मिस्टेक है या आपका कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आप डेफिनेटली फिजिकल, फिजिकली जाके आपके नज़दीकी एफसी सेंटर पे जाके आप अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर सकते हो। मतलब अगर आपका कोई भी डाउट्स रहता है तो आप उस आप स्पेशली एफसी सेंटर पे जो भी आपके टीचर्स होंगे उस टीचर से आप जो भी है आपका डॉक्यूमेंट्स है उसके रिगार्डिंग आप और भी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। तो इसलिए दोस्तों अगर आपके कोई भी डाउट्स मतलब अगर आपके कोई भी डॉक्यूमेंट्स बाकी है तो आप डेफिनेटली ऑफलाइन ही वेरीफाई करो। अगर आपके पूरे डॉक्यूमेंट्स कंफर्म है, रेडी है, तो आप ऑनलाइन ही वेरीफाई करो। तो दोस्तों यही आपको एक सजेशन देना था। साथ ही साथ दोस्तों मैं बता दूँ, अगर, अगर आपने अभी तक जो आपका जेई का रिजल्ट और साथ ही साथ mht cet का रिजल्ट अगर आपने दोनों के ही बेसिस पे फॉर्म नहीं फिलअप किए तो दोस्तों आप दोनों के बेसिस के ऊपर फॉर्म फिलअप कीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे किसके बेसिस पे भी आपका एडमिशन हो सकता है। अगर चाहे आपको जेई में अच्छे हो तो आप जेई के बेसिस पे एडमिशन ले सकते हो, अगर सीईटी में अच्छे हो तो आप सीईटी के बेसिस पे एडमिशन ले सकते हो। इसलिए दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है कि जेई में बहुत अच्छा है तो जेई के बेसिस पे ही भरते, सीईटी बेसिस के बदौलत हम फॉर्म नहीं फिलअप करते, तो ऐसा मत करो दोस्तों, आपको दोनों ही एग्ज़ाम के ऊपर फॉर्म फिलअप करना है। तो दोस्तों यह, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो दोस्तों आपको इसको नोट कर लेना है। और दोस्तों रही बात, दोस्तों मैंने कल आपको कुछ एफसी सेंटर की आ, आ, लिस्ट प्रोवाइड की थी। दोस्तों अगर आपने वो नहीं जाकर देखी है तो आप प्लीज़ वो उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जिसे ऑफलाइन वेरीफाई करना है तो वो आप वहाँ से कर सकते हो, जहाँ पे हमने डीटीए कोड भी दिया है सीईटी सेल ने। साथ ही साथ जो टीचर्स वहाँ पे मेन है उनका भी वहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, जिसके कारण आपको ईजी हो जाए उन टीचर्स के बात करने में। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद दोस्तों मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि दोस्तों अगर आप कॉलेज में जाते हो फिजिकली वेरीफाई करने के लिए तो दोस्तों आपको क्या करना है, वहाँ पे फॉर्म फिलअप नहीं करना है। बट दोस्तों मैं आपको एक बता दूँ, ये ऐसा मैंने सिर्फ आपको इसलिए बोला कि दोस्तों बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस है, उस कॉलेजेस में ऐसा होता है। बट दोस्तों एक्चुअली सभी कॉलेजेस अच्छे हैं, सभी कॉलेजेस एफसी सेंटर जहाँ जहाँ पे वो सभी कॉलेज हमें अच्छा गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। इसलिए दोस्तों अगर आप चाहते हो तो आप वहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हो, लेकिन जैसे ही आपने फॉर्म फिलअप किया वैसे ही घर आने के बाद आप आपका जो आईडी और पासवर्ड है, मतलब पासवर्ड है उसे चेंज करके आप अपना सिक्योर पासवर्ड रख सकते हो। अगर आप इस तरह से करते हो तो डेफिनेटली आपका जो कॉलेज है आपको ड्रीम कॉलेज मिल सकता है। बट दोस्तों अगर आप घर में आके आपका जो पासवर्ड है वो चेंज नहीं करते हो तो आपको आपको आपका मनपसंद कॉलेज नहीं मिल सकता। इसलिए दोस्तों ये बहुत ही आ, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ है इस पूरे सेशंस में, तो इसलिए आपको इसको ध्यान में रखना है। तो I hope दोस्तों आप सभी को आपके पूरे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे कि एक्चुअली आपको जो रजिस्ट्रेशन है वो Online करना है या ऑफलाइन करना है। अगर मैं अभी फिर से बताता हूँ, अगर आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स क्लियर है तो आप डेफिनेटली Online ही रजिस्ट्रेशन कीजिएगा, Online ही वेरीफाई कर लीजिएगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स इनकम्प्लीट है तो आप फिजिकली जाके वेरीफाई कर सकते हो आपके नज़दीकी एफसी सेंटर पे जाके। तो दोस्तों I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट्स आता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। दोस्तों ट्राई करेंगे आपके आंसर क्वेश्चन का आंसर जल्दी से जल्दी देने का। तो मिलते दोस्तों इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।